आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए aaloo ki naye Recipe। ये रेसिपी बहुत ही मज़े की है और चटपटी सी और बहुत ही यमी है। मैं यकीन के साथ कह सकती हूँ कि आप इससे पहले ये रेसिपी नहीं देखे होंगे और नहीं खाए होंगे। तो आप लोग मेरी इस वीडियो को फुल वॉच करें। अगर आपके किचन में सिर्फ आलू ही हो और आपको कुछ ज़्यादा अच्छा खाने का दिल कर रहा हो, कुछ चटपटा सा मज़ेदार, तो आप आलू से ही बहुत ही अच्छी रेसिपी बना सकते हैं, यूनिक, टेस्टी और यमी। तो ये जो रेसिपी है बहुत ही मज़े की है और ये बहुत ही जल्दी बन जाने वाली है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को फुल वॉच करें, दोस्तों में शेयर करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। देखें माशाअल्लाह, देखने में ये कितना टेस्टी है, ये बहुत ही मज़े का है। आप इसे नान के साथ, चपाती के साथ, पराठे के साथ खाएं। चलें हम आपसे ये रेसिपी शेयर करते हैं। अस्सलामुअलैकुम, welcome to my kitchen. कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग भी ठीक ठाक होंगे। आज मैं बहुत ही मज़े की आलू की सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। आलू हमने कट कर लिया है मीडियम साइज और दो अदद मीडियम साइज प्याज हमने कट कर लिया है, तीन अदद हरी मिर्च और एक तेज़पात। फ्राई पैन हमारा गर्म हो गया है, इसमें हम ऑयल डालेंगे। बिस्मिल्लाह। ऑयल हमने लिया है टू टेबल स्पून। इसमें हम जीरा डालेंगे वन टीस्पून। जीरा को हम थोड़ा पकने देंगे। जीरा हमारा पक गया है। अब इसमें हम प्याज और तेज़पात डालेंगे। प्याज को हम चला लेंगे। अब इसमें हम हरी मिर्च डालेंगे। प्याज को हम हाफ फ्राई करेंगे। प्याज हमारा हाफ फ्राई हो गया है। अब इसमें हम वन टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। पेस्ट को हम एक मिनट भून लेंगे प्याज के साथ। मैं हाफ के जी आलू बना रही हूँ। अगर आप ज़्यादा बना रहे हो तो आप उस हिसाब से प्याज, हरी मिर्च और अदरक लहसुन का पेस्ट ज़्यादा कर सकते हैं और अगर आप कम बना रहे हैं तो कम कर सकते हैं।
लहसुन हमारा भून चुका है, अब इसमें हम आलू डालेंगे। आलू की सब्ज़ी हर घर में बनती है और बनाने का तरीका भी सबका अलग होता है। आज जो मैं बना रही हूँ ये बिल्कुल ही अलग तरीके से बना रही हूँ, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, फुल वॉच करें, क्योंकि इस रेसिपी के छोटे-छोटे जो टिप्स हैं उसे देखना बहुत ज़रूरी है। आप इस तरीके से आलू की सब्ज़ी बनाएं, खाएं और मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताएं कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। इसमें हम नमक डालेंगे वन टीस्पून, हल्दी पाउडर वन टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून, काली मिर्च पाउडर कोटा टीस्पून। अब इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। बस यही मसाला डालना है, इससे ज़्यादा हम कोई मसाला नहीं डालेंगे। मसाले को हम आलू में अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और ये जो सब्जी है इसे हम बगैर पानी के बनाएंगे, इसमें हम पानी नहीं डालेंगे। आलू को हम ऐसे ही गलाएंगे। आप लोग वीडियो को स्किप ना करें, इसमें छोटे-छोटे टिप्स हैं जिससे हमें पता चलेगा कि हमारा जो आलू का सब्जी होगा वो कैसे ज़्यादा टेस्टी, कैसे ज़्यादा यमी बनेगा। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच करें। आलू को हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है मसाले के साथ और अब इसे हमने कवर कर दिया है। कवर करने के बाद चूल्हे का जो फ्लेम है उसे हमने पूरी तरीके से लो कर दिया है। इसे हम पाँच मिनट पकाएंगे। टमाटर लिया है हमने एक अदद, इसे हमने कट कर लिया है और आप देख सकते हैं कि हमारा जो टमाटर है वो पूरी तरीके से पका हुआ नहीं है। तो देखिए टमाटर का हमने पेस्ट बना लिया है। आप देख सकते हैं टमाटर का जो पेस्ट है वो रेड नहीं है, क्योंकि हमारा जो टमाटर था वो पका हुआ नहीं था। यहाँ हमने फ्रेश धनिया लिया है और इसे हम ग्राइंडर कर लेंगे। तो देखिए धनिया हमारा ग्राइंडर हो गया है और टमाटर को भी हमने ग्राइंडर कर लिया है। पाँच मिनट हो चुका है। पाँच मिनट के बाद हम आलू को चेक करेंगे। देखें माशाअल्लाह आलू हमारा देखने में कितना अच्छा लग रहा है और नीचे की तरफ से हल्का फ्राई भी हो चुका है। और आलू बहुत ही जल्दी पक जाने वाली सब्ज़ी है, ये बहुत ही जल्दी गल जाता है। तो हमारा जो आलू है वो तकरीबन गल चुका है। आप देख सकते हैं कि ये चलाते हुए टूट रहा है। आलू को अभी हमने सिर्फ पाँच मिनट पकाया है, इसमें थोड़ा कसर बाकी है, इसे हम पाँच मिनट और पकाएंगे। सिर्फ दस मिनट में ये मज़ेदार सी सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। तो देखिए आलू को हमने अच्छी तरीके से चला लिया है। अब इसमें हम टमाटर का पेस्ट डालेंगे।
हम जब भी कोई भी सब्ज़ी बनाते हैं तो टमाटर हम पहले मसाले में डालते हैं, उसे भूनते हैं। लेकिन आज जो मैं बना रही हूँ, वो मैंने सब्ज़ी को आधा पकाने के बाद, आलू को हमने आधा पकाने के बाद टमाटर डाला है। तो इससे टमाटर का जो फ्लेवर होगा वो बहुत ही उभर कर आएगा। और आपने देखा कि हमारा जो टमाटर था वो पूरी तरीके से पका हुआ नहीं था, तो इसका जो टेस्ट होगा वो थोड़ा खट्टा होगा। तो ये बहुत ही चटपटी सी सब्ज़ी लगेगी खाने में, जब हम खाएंगे तो इसमें एक खट्टापन भी लगेगा। अगर आपके पास पूरा पका हुआ टमाटर है तो आप वो भी दे सकते हैं, और अगर आपके पास टमाटर नहीं है तो आप टमाटर की जगह दही भी दे सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होगा। टमाटर को हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है और टमाटर के साथ इसे हम एक मिनट ढककर पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे। चूल्हे का फ्लेम अब हमने मीडियम कर दिया है। एक मिनट हो चुका है, अब इसे हम चेक करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, उससे आपको मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। एक मिनट हमने टमाटर के साथ आलू को पकाया है। उसके बाद अब इसमें हमने धनिया का पेस्ट डाला है। धनिया भी हम अक्सर जब सब्जी बनाते हैं तो धनिया को हम कट कर कर डालते हैं। जब हमारी सब्ज़ी पूरी तरीके से रेडी हो जाती है तो लास्ट में उस पर हम धनिया की कटिंग कर कर डालते हैं, लेकिन हमने इसमें धनिया का पेस्ट डाला है। यहाँ हमने उसी बर्तन में थोड़ा पानी लिया है जिसमें धनिया का पेस्ट लगा हुआ था, बस यही पानी हमने इसमें डालना है। आपने देखा कि हमने आलू को बगैर पानी से बनाया है और वो भी बहुत ही अच्छी तरीके से पक गया है, गल गया है। तो अगर हम इस तरीके से जब धनिया का पेस्ट बनाकर सब्जी में डालते हैं तो इसका जो फ्लेवर होता है वो ज़्यादा आता है और बहुत ही अच्छा सा खुशबू और टेस्ट दोनों ही हो जाता है। तो देखें माशाअल्लाह हमारी सब्जी कितनी यमी लग रही है। अगर आप चाहें तो इसमें ग्रेवी भी रख सकते हैं। तो हमारे आलू की चटपटी सी सब्जी रेडी हो गई है। चूल्हा अब हम बंद कर देंगे और चले हम आपको डिश आउट कर कर दिखाते हैं। बिस्मिल्लाह। देखें माशाअल्लाह हमारी जो सब्जी है वो बहुत ही मज़े की अल्हम्दुलिल्लाह रेडी हो चुकी है। तो मेरी दुआ है आप सबके लिए, अल्लाह आप सबको हमेशा खुश रखें, सेहत के साथ रखें। जल्द ही मिलूंगी नई वीडियो के साथ। हमें अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।